Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो गाइस आज जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो इतनी अच्छी आपको लगने वाली है गाइस कि आप पूरी गर्मी में यही बना के पीने वाले हो या पी के खाओ या खा के पियो, जो भी बोल दीजिए। तो ये गाइस इतनी अच्छी आपको बनाना मैं बताऊंगी कि एक बार नहीं आप बार बार की मैं इसको बनाना पसंद करोगे और आपके दिल मन सभी को ठंडा तरोताजगी ये कर देगा। इतना अच्छा और हेल्दी भी ये बनने वाला है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, ये लेना है सॉस पैन और उसमें डालना है आपको पानी। तो मैं इंडक्शन पे बना रही हूँ, आप गैस चूल्हे पे बनाइए और गैस की फ्लेम आप रखिएगा स्लो टू मीडियम, जिस पे भी बनाओ स्लो टू मीडियम रखिएगा। और थोड़ा सा गर्म होने लगे जस्ट बाद में आपको इसमें सेवियाँ डाल देनी है। तो सेवियाँ है जो सभी के घर में होती है, जैसे हम खीर बनाते हैं और कई रेसिपी बनाते हैं तो सेवियाँ की और कई रेसिपीज बनती है। तो गाइस ये सेवैयाँ है ना, जो इसे आपको घर में कोई ज़्यादा ताम झाम करने की जरूरत नहीं है, सेवैयाँ डाल दीजिए। तो बॉईल करने के लिए मैंने सेवैयाँ रख दी है, थोड़ी सी बॉईल करनी है उनको। और इधर आपको बाउल लेना है, इसमें आपको जैसे चिया सीड्स है जो मैं भिगोने के लिए रख दे रही हूँ। तो चिया सीड्स आप सभी को पता है कि भीगने के बाद में इतने डबल हो जाते हैं, दस गुना ये फूल जाते हैं। तो मैं इसमें एक चम्मच डाल के और ये भीगने के लिए मैंने छोड़ दिया है। और इधर हमारी ये बॉईल होने लगी है सेवैयाँ। तो ये सेवैयाँ है ना जो एक ऐसा काम करेगी कि जैसे हम जो बनाएंगे ना शरबत मान लीजिए, उसमें हम इसको मिलाएंगे तो बड़े मज़ेदार ये रेसिपी बनेगी, बहुत ही टेस्टी और ठंडी ठंडी। जैसे आप इस तरह से सेवैयाँ की नहीं बनाना चाहो तो जैसे कॉर्नफ्लोर की भी बना सकते हो, कॉर्नफ्लोर की जो फलूदा में डालती है ना उस तरीके से बना सकते हो, लेकिन उसमें तामझाम होता है, इसमें कोई तामझाम नहीं है। तो मैंने बॉईल कर ली, उसके बाद में मैंने स्टैंडर में इसको छान लिया है। अब छान के और इधर मैंने क्या किया, एक बाउल लिया और उसमें पानी लिया ठंडा ठंडा और उसमें बर्फ़ आइस चिल डाल दी है मैंने, आइस जो है ना जो डाल दी है। और इसमें आपको क्या करना है, सिंपली इसमें डाल देना है जो आपने सेवियाँ बॉईल करके रखी थी वो मैंने स्टैंड में छान लिया उसका पानी और सीधा इसमें डाल देना है। इससे होगा क्या कि इसकी जो भुना जैसे ये पकता जा रहा है बिल्कुल मेसी मेसी सा नहीं होगा, खिली खिली हमारी सेवियाँ रहेगी और बिल्कुल ठंडी ठंडी बनी रहेगी। दोबारा से आपको लेना है सॉस पैन और उसमें डालना है आपको दूध। तो दूध इसमें डाल देना है। दूध मैंने करीबन आधा लीटर दूध इसमें लिया है, फुल फैट वाला दूध लिया है। आप जैसे लो फैट वाला भी ले सकते हो, यानी टोन मिल्क भी ले सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं कि आप फुल फैट वाला ही लो, लेकिन मेरे पास फुल फैट वाला दूध था तो वो मैंने ले लिया है। और आधा किलो दूध मैंने इसमें लिया है और थोड़ा सा पानी भी इसमें और हम डाल देंगे क्योंकि ये फुल फैट वाला दूध है तो इसमें थोड़ा पानी और जाएगा। तो जैसा आपको लगे, जैसे टोन मिल्क लेना चाहते हो या फुल फैट ले, वाला लेना चाहते हो, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा।
तो मैंने इसमें इतना दूध डाल दिया है और ऊपर से थोड़ा सा और पानी मैं इसमें डाल दूँगी, एक गिलास के लगभग इसमें पानी मैं डाल दूँगी। अब गाइस मैं इसमें डालने वाली हूँ कस्टर्ड पाउडर वेनिला फ्लेवर का डालूँगी। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है गाइस। यदि आप डालना चाहो तो डालिए, नहीं ऑप्शनल है। इसकी जगह आप और भी चीज़ जैसे कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हो। यदि आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हो, लेकिन कस्टर्ड पाउडर डालोगे ना तो वो क्या होगा कि उसका वेनिला फ्लेवर भी इसमें होता है। और मैंने ठंडा ठंडा दूध में इसमें डाल दिया है। इसी ठंडे ठंडे में डालते हैं ना तो वो इस टाइम में हम डालेंगे तो वो लम्स नहीं बनेंगे। और मैं इसमें एक हैंड विस्कर ले लिया, उसे अच्छे से आपको मिला लेना है, एक बार अच्छे से मिला लेना है ताकि बिल्कुल अच्छे से मिल जाए, एक जान हो जाए। और इस तरह से चलाएँगे तो ये बिल्कुल मिल जाएगा, नीचे बैठेगा भी नहीं, ना ही इसमें गुठलियाँ पड़ेगी, लम्स पड़ेंगे। तो इसलिए मैंने अच्छे से इसमें मिला दिया है और फिर इसमें मैं चीनी डाल दूँगी। तो चीनी मैंने एक कटोरी के लगभग ली है और ऐसे चम्मच से मान समझो तो जैसे चार से पाँच चम्मच के लगभग मैंने इसमें चीनी डाली है। अब इसमें चीनी सब कुछ डाल के अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमें पता चल सके इसमें मीठे की कितने की ज़रूरत है। तो गाइस मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर, चीनी ये सब कुछ डाल दिया है और अब मैंने इसमें अच्छे से चला लिया है। अब मैं इंडक्शन पे रख दे रही हूँ और इंडक्शन पे मैं गैस की फ्लेम आप रखिएगा स्लो टू मीडियम, मैं इस पर रख दे रही हूँ नाइन हंड्रेड के लगभग मैं रख दे रही हूँ। तो इस तरीके से आप मीडियम में रखिएगा, ज़्यादा हाई फ्लेम पे मत चलाइएगा। लेकिन चलाते वक्त आपको लगातार चलाते जाना है, ये नहीं करना है कि आप इसको छोड़ दो और फिर आप कोई और काम में लग जाओ। तो इस तरीके से कर लोगे तो कॉर्नफ्लोर है ना नीचे बैठ के और लग जाएगा और फिर टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए आपको लगातार इसको चलाते जाना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो मैं इसको लगातार चलाते जा रही हूँ। तो गाइस ये मैंने इस पे चढ़ा दिया है और इसी से मैं चला रही हूँ हैंड विस्कर से, लेकिन बाद में मैं चम्मच ही ले लूँगी, हैंड विस्कर को हटा दूँगी। अब मैंने हैंड विस्कर हटा दिया और मैंने चम्मच ले लिया है और ये थोड़ा थिकनेस में आने लगा है, थोड़ा थोड़ा सा ये थिकनेस में आने लगा है, देख सकते हो गाइस। और ये बिल्कुल बन जाए ना जब तक इसको चलाना है, ऐसे नहीं कि छोड़ के बैठ जाना, छोड़ के बैठ जाओगे तो ख़राब हो जाएगा, टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो ये हमारा बिल्कुल बन चुका है और थिकनेस में आ गया है। मैंने इसको नीचे उतार लिया है, इससे ज़्यादा थिक हम इसको नहीं करेंगे। इसमें कस्टर्ड पाउडर हमने ज़्यादा यूज नहीं किया है क्योंकि इसको हम शरबत के रूप में ही इसमें बनाया है, इस तरह से नहीं बनाया कि हम इसकी आइसक्रीम बनाएंगे, ऐसा कुछ नहीं करने वाले। तो हम शरबत के रूप में इसको बनाया है, इसलिए हमने इतना ही थिकनेस में इसको रखा है। और अब इसको हम ठंडा कर लेंगे चला के, इस तरह से चम्मच से चला चला के इसको बिल्कुल ठंडा कर लेना है। रूम टेम्परेचर पे आ जाए तो ठंडा करने के बाद में फ्रिज में रख देना है। फ्रिज में ये बिल्कुल चिल्ड हो गया और फ्रिज में मैंने तीन से चार घंटे इसको रखा है और ये ठंडा हो चुका है बिल्कुल। उसके बाद में मैंने इसको निकाला है। अब मैं इसमें क्या-क्या ऐड करूँगी वो आपको मैं पूरा अच्छे से बताऊँगी। तो ये ठंडा होने के बाद में मैंने फ्रिज में रखा था और तीन से चार घंटे के लिए इसको मैंने रखा है। उसके बाद में इसको मैंने निकाला है। अब मैंने जो सब्जा सीड्स है ना जो इसमें भिगोए थे वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। ये भी मैंने फ्रिज में रख दिए थे। ये डालते ही फूल जाते हैं, लेकिन इसको फ्रिज में रख दोगे ना तो चिल्ड हो जाएंगे। तो अब इसमें सब्जा सीड्स भी डाल दिए हैं। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करते हैं, ठंड में मतलब ठंडक देते हैं शरीर को।
और ये देखिए गाइस, ये मैंने जो आइस क्यूब डाल के ठंडा पानी डाल के रखे थे, तो ये बिल्कुल हमारी सेवियाँ ऐसे लग रही है जैसे कॉर्नफ्लोर की बनाई हुई है। कई लोग कॉर्नफ्लोर की बनाई हुई डालते हैं और इसका पानी मैंने अलग कर लिया और ये फूल गई है। तो ये सब मैंने ये सेवियाँ भी इसमें मिला दी है। और ये देखिए इसकी थिकनेस देखिए, ऐसा लग रहा है बिल्कुल जैसे फलूदा बनाया है। फलूदा में भी ये सब कुछ चीज़ें डालती है और हमने ऐसा कोई चीज़ यूज़ नहीं लिया है कि हम घर पे ना बना सके। और इसमें थोड़ा सा मैं रोज़ एसेंस भी डाल दूँगी फ्लेवर के लिए, यदि आपको पसंद है तो डालिएगा, नहीं तो इसमें वेनिला फ्लेवर तो है ही है ही, लेकिन हमारे बच्चों को थोड़ा पसंद है तो मैंने इसमें रोज़ एसेंस में डाला है। ऑप्शनल है, कोई ज़रूरी नहीं है आप डालो ही। तो ये मैंने डाल दिया है और इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये अच्छे से मिल चुका है और इसकी थिकनेस आप कंसिस्टेंसी देख सकते हो कितना अच्छा ये नज़र आ रहा है। जैसे आप मार्केट में खाते हो फलूदा इस तरह का होता है, बस वो रबड़ी जैसा बना के रखते हैं, वो कस्टर्ड का बना हुआ रखते हैं। और अब इसमें हम डाल देंगे रोज़, ये ये शरबत सभी के पास होता है रोज़ वाला, रूह अफ़ज़ा शरबत इसमें डाल देंगे। तो रूह अफ़ज़ा शरबत यदि आपको पसंद हो तो डालिएगा, लेकिन मेरे बच्चों को पसंद है और उसमें फलूदे में डलता भी है, ये थोड़ा बहुत डलता है तो उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। यदि आपको पसंद हो तो डालिएगा, नहीं कि ऐसे भी मैंने इसमें जैसे रोज़ एसेंस का फ्लेवर भी इसमें डाला है और इसमें थोड़ा सा ये भी मैंने डाला है, तो इससे बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है खाने में। तो ये मैंने डाल दिया है और इसको चला लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। और इसका टेस्ट एक बार चेक कर लीजिएगा कि बिल्कुल इसका टेस्ट ठीक है कि नहीं है, नहीं तो और, और आप डाल सकते हो इसमें रूह अफ़ज़ा शरबत डाल सकते हो। और ऊपर से मैंने इसमें ड्राई फ्रूट भी डाल दिए हैं, बादाम काजू जो आपको पसंद हो वो डालिएगा। तो मैंने थोड़े से ऊपर से ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर दिए हैं ताकि मुंह में आए तो अच्छे लगे। अब मैंने तीन गिलास लिए हैं और उसी में मैं डाल दे रही हूँ, थोड़ा थोड़ा करके हम इसे चम्मच से ही डाल देंगे इसमें, तो पूरा हम डाल देंगे। तो आप फलूदे के रूप में मान लीजिए फलूदा जैसा ही है, लेकिन फलूदे में ऐसा होता है कि जैसे वो जैसे कॉर्नफ्लोर की बनी हुई होती है नूडल्स, वो डालते हैं और फिर रबड़ी डालते हैं, ऐसे करके डालते हैं, लेकिन मैं सब इसमें मिक्स कर रखा है और ऊपर से मैंने ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं। तो ये फलूदा शरबत मान लीजिए फलूदा जैसा ही, तो ये हमारा बन के रेडी हो गया। इसमें ऊपर से ड्राई फ्रूट से हमने गार्निशिंग कर दी है। बहुत ही अच्छा ये लग रहा है, इसका दिखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, उससे तो कई गुना ज़्यादा ये टेस्टी बना था गाइस और बहुत ही ज़्यादा मेरे बच्चों को पसंद आया था। तो एक, एक बार इस तरीके से बनाइएगा, गर्मियों के सीज़न में आप बना के इसको पियो खाओ, जैसा भी आप करो उस तरीके से करिए, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और गर्मी आप सभी को पता है कि पूरी रिकॉर्ड तोड़ गर्मी पड़ रही है, तो इस तरह से घर पे ही रहिए और बनाइए और खाइए, बाहर घर से बाहर मत निकलिए, घर से बाहर निकलोगे तो बहुत ज़्यादा डेंजर्स है। तो उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब। तो मिलता है नेक्स्ट रेसिपी में। बाय एंड टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।